तो देखिए यहाँ पर मैंने 19 Fande लिए हैं, 14 Fande इसके पैटर्न के हिसाब से लिए हैं। एक पैटर्न इसका 14 फंदों का बनेगा, प्लस 5 Fande एक्स्ट्रा लिए हैं, 3 Fande साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए लिए हैं और 2 Fande एज के होंगे। और ये देखिए नीचे से बेस देने के लिए 2 रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप चौदह चौदह के मल्टीपल से इसके Fande लेते हुए जाएंगे, प्लस 5 Fande एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन जो है वो अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, 3 Fande उल्टे, 1 2 3, जाई डालेंगे, धागा पीछे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, 3 Fande उल्टे, 1 2 3, एक फंदा सीधा, 3 Fande उल्टे, 1 2 3। आगे की साइड से 2 फंदों का एक फंदा बुनेंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लेकर आएंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने 3 Fande उल्टे बनाए, जाई डाली, बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बुना, 3 Fande उल्टे, एक फंदा सीधा, 3 Fande उल्टे, आगे की साइड से 2 फंदों का एक फंदा, जाई डाली। ये 14 फंदों का पैटर्न है। देखिए 2 4 6 8 10 12 14। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में 4 Fande बचेंगे, 3 Fande उल्टे, 1 2 3, एज सीधा बना लेंगे। पहली रो कंप्लीट हो गई है, दूसरी रो रॉन्ग साइड। इस रो में देखिए ये हमने 3 Fande इस साइड में और इस साइड में, तो देखिए ये वाले हमने जो 3 Fande बनाए हैं इसके गैप के लिए, ये तीनों Fande हर बार सीधी और उल्टी साइड में उल्टे ही बनेंगे दोनों साइड में ये हर बार। तो देखिए एज स्लिप करेंगे, तीन फंदे पांच Fande उल्टे बुनेंगे, 3 Fande ये साइड वाले उल्टे, 1 2 3, और इसके बाकी के जो 11 Fande हैं इसमें सीधे Fande सीधे, उल्टे Fande उल्टे, जाली वाले Fande उल्टे। तो 2 Fande और उल्टे बुनेंगे, जाली वाला फंदा भी उल्टा ही, 1 2। तो देखिए यहाँ पर 5 Fande उल्टे आएंगे, धागा पीछे, 3 Fande सीधे, 1 2 3, एक फंदा उल्टा, 3 Fande सीधे, 1 2 3, 2 Fande उल्टे, 1 2। ये देखिए यहाँ पर हमने 5 Fande उल्टे बनाए, 3 Fande सीधे, एक फंदा उल्टा, 3 Fande सीधे, 2 Fande उल्टे। फिर से पैटर्न रिपीट करते हुए जाएंगे, लास्ट में 4 Fande बचेंगे, 3 Fande उल्टे, 1 2 3, एज स्टिच उल्टा।
तीसरी रो सीधी साइड एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, जाई डालेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, एक दो, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, एक सीधा, दो उल्टे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे और लास्ट में चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी row wrong side, as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, छः फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः, दो फंदे सीधे, एक दो, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक दो, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने छः फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे बुने। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे और लास्ट में चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ए स्टिच उल्टा। पांचवी रो सीधी साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, जाई डालेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, चाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे बुने, चाई डाली, दो फंदे सीधे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, जाई डाली। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे और लास्ट में चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ए स्टिच सीधा। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी row wrong side, as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए यहाँ पर हमने सात फंदे उल्टे बनाए, एक सीधा एक उल्टा एक सीधा बुना, चार फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे और लास्ट में चार फंदे हैं, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एस स्टिच उल्टा। सातवीं रो सीधी साइड, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, सेंटर का एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, धागा आगे। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, जाई डाली। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे और लास्ट में चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एज इट सीधा। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो है और रॉन्ग साइड है, एज इट स्लिप करेंगे और इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। तो देखिए आठवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए first row right side, as it slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, धागा पीछे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे। लास्ट में चार फंदे हैं, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एज इट सीधा बना लेंगे।
तो देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार इसकी वन टू एट रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज jacket में, लेडीज शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में। तो देखिए आगे की साइड से इस तरह से दिखता है ये और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को like करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही और नई नई पैटर्न्स के साथ। Till then bye bye friend.